नमस्कार दोस्तों। सो फ्रेंड्स, मध्य प्रदेश शासन द्वारा एनएचएम के अंतर्गत वैकेंसीज एक बार फिर से यहाँ पर रिलीज़ कर दी गई। स्वास्थ्य विभाग में सरकारी भर्ती के लिए विज्ञापन यहाँ पर जारी कर दिया गया। इस बार जो वैकेंसीज यहाँ पे जो रिलीज़ की गई, कार्यालय मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी जिला सीहोर मध्य प्रदेश। तो दोस्तों सीएमएचओ ऑफिस जिला सीहोर द्वारा ये पूरा भर्ती विज्ञापन आ चुका है। इसमें अलग अलग तरह की पोस्ट यहाँ पे शामिल की गई। आप सभी को बताना चाहता हूँ, इसमें staff nurses, lab technician, pharmacist, medical officer, AYUSH medical officer, ये सभी तरह के पद इसमें आप पे शामिल किए गए। टोटल नंबर ऑफ Vacancy कुल मिला के जो पद यहाँ पे जो रहने वाले हैं 116 यहाँ पे रहेंगे। 116 वैकेंसीज यहाँ पे शामिल की गई। मेल और फीमेल, महिला और पुरुष दोनों इन वैकेंसीज के लिए आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। Bsc nursing, GNM, DMLT, BMLT, MMLT, B pharma, D pharma, MBBS, BHMS, BAMS, BUMS, ये सभी तरह के कैंडिडेट्स यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अच्छी बात यह कि इन वैकेंसीज़ के लिए कोई भी इंटरव्यू आपका नहीं लिया जाएगा, कोई भी एग्ज़ाम आपका यहाँ पे नहीं लिया जाएगा। और दोस्तों जो भी आपके क्वालिफिकेशन है उसी के आधार पे आप लोगों की मेरिट लिस्ट यहाँ पे बनेगी, फिर आपको ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। तो पूरी जानकारी इस वीडियो में आप पे कवर करने वाले। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें, लाइक करें इस वीडियो को, इस मेहनत को लाइक जरूर करें। मध्य प्रदेश स्वास्थ्य विभाग की हर Vacancy की जानकारी आगे भी चाहते हैं तो पहले से चैनल को सब्सक्राइब करके रख लें। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को यहाँ पे क्लिक करें। मध्य प्रदेश स्वास्थ्य विभाग की हर Vacancy की जानकारी आगे भी पाते रहें। तो बिल्कुल शुरुआत कर देते हैं अपने अपडेट को, बढ़ जाते हैं अपनी जानकारी की ओर। तो दोस्तों डायरेक्टली Vacancy टेबल को यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। तो पहली जो पोस्ट है स्नातक चिकित्सा अधिकारी की यहाँ पे रहेगी, तो मेडिकल ऑफिसर की पोस्ट है। इसमें आठ पद यहाँ पे शामिल किए गए। एमडी होना इसमें आपका ज़रूरी है मेडिसिन फील्ड में। जो यहाँ पे डिग्री कैंडिडेट्स हैं एक लाख पच्चीस हज़ार, जो यहाँ पे डिप्लोमा कैंडिडेट्स हैं एक लाख दस हज़ार रुपये पर मंथ बेसिस पे आपको सैलरी मिलेगी। इसके बाद चिकित्सा अधिकारी मेडिकल ऑफिसर की पोस्ट यहाँ पे है एमबीबीएस के लिए दस पद इसमें आप पे शामिल किए गए। एमबीबीएस की डिग्री इसमें आप लोगों से यहाँ पे मांगी जा रही। मध्य प्रदेश मेडिकल काउंसिल में आप लोगों का रजिस्ट्रेशन भी होना आपका ज़रूरी है। साठ हज़ार रुपये आप लोगों को यहाँ पे सैलरी मिलेगी। इसके बाद दोस्तों आयुष मेडिकल ऑफिसर की भी यहाँ पे Vacancy है और आठ पद इसमें आप पे शामिल किए गए। B A M S, B U M S, B H M S कहने वाली बात है, आयुर्वेद, यूनानी और होम्योपैथी चिकित्सा वाले सभी कैंडिडेट्स यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और आयुर्वेद वाले डॉक्टर्स हैं तो आयुर्वेद का आपको यहाँ पे काउंसिल का रजिस्ट्रेशन आपको यहाँ पे चाहिए। और दोस्तों यूनानी है तो यूनानी बोर्ड का आप लोगों को यहाँ पे चिकित्सा पद्धति का आपको रजिस्ट्रेशन चाहिए। और होम्योपैथी वाले तो होम्योपैथी परिषद का आपको यहाँ पे मध्य प्रदेश के तहत आपको रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी है। पच्चीस हज़ार रुपये आपको यहाँ पे सैलरी मिलेगी। इसके बाद दोस्तों अगली जो पोस्ट है ये Nursing की Vacancy है और स्टाफ नर्स के लिए पोस्ट यहाँ पे आ चुकी है। सिर्फ ये Vacancy महिलाओं के लिए यहाँ पे रहेंगी, फीमेल स्टाफ नर्स की ये Vacancy है और अड़तालीस 48 पद इसमें आप पे शामिल किए गए। Nursing प्रशिक्षण केंद्र से प्रशिक्षण प्राप्त एवं मध्य प्रदेश Nursing काउंसिल में जीवित पंजीयन होना आपका जरूरी है। तो दोस्तों Nursing से जो कैंडिडेट्स यहाँ पे प्रशिक्षण प्राप्त हैं तो वही कैंडिडेट्स यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। मध्य प्रदेश Nursing काउंसिल का आपको रजिस्ट्रेशन होना आपका यहाँ पे जरूरी है। Bsc Nursing Gnm वाले कैंडिडेट अप्लाई कर दें। बीस हज़ार रुपये आपको सैलरी इस पोस्ट के लिए दी जाएगी। इसके बाद फार्मासिस्ट के लिए Vacancy है, इसमें दो पद हैं और फार्मेसी में डिप्लोमा अगर आपके पास है और यदि आपके पास बी फार्मा है या फिर डी फार्मा है तो बिल्कुल आप लोग अप्लाई कर दें। मध्य प्रदेश फार्मेसी काउंसिल में आप लोग रजिस्टर्ड भी हो। पंद्रह हज़ार रुपये आपको यहाँ पे सैलरी मिलेगी। इसके बाद अंत में लैब टेक्नीशियन की Vacancy है, इसमें चालीस पद हैं और लैब टेक्नीशियन का दो वर्ष का डिप्लोमा आप लोगों को यहाँ पे चाहिए, डी एम एल टी का हो और या फिर आपके पास बी एम एल टी है या फिर आप लोग एम एम एल टी हैं तो भी बिल्कुल आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। मध्य प्रदेश पैरामेडिकल काउंसिल में आप लोग रजिस्टर्ड भी हो। पंद्रह हज़ार रुपये आपको पर मंथ बेसिस पे सैलरी मिलेगी। अब दोस्तों बात कर लेते हैं अप्लाई आपको किस तरीके से करना है। तो आप सभी को बताना चाहता हूँ अप्लाई करने के लिए एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट कहीं भी आप लोगों को प्रोवाइड नहीं कराया गया और ये जो भर्ती विज्ञापन है न्यूज़पेपर के माध्यम से आपको दिया गया। सिर्फ अप्लाई करने के लिए एक ही आपको यहाँ पे जानकारी दी गई, लिखा है दिनांक 21 जनवरी 2022 को शाम के 5 बजे तक आवेदन स्वीकार किए जाएंगे। तो इसकी जो लास्ट डेट है 21 जनवरी शाम के साढ़े पाँच बजे तक का समय आपको दिया जा रहा है। इसके बाद किसी भी प्रकार के आवेदन जमा नहीं होंगे। आवेदक द्वारा अपना पता एवं मोबाइल नंबर स्पष्ट एवं आवश्यक रूप से अंकित करना सुनिश्चित करें। तो दोस्तों शायद आपको सी एम एच ओ ऑफिस जिला सीहोर आपको यहाँ पे जाना पड़े, वहीं पे आपको जानकारी मिलेगी। शायद ही वहाँ पे आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट आपको प्रोवाइड कराया जाए। अलग से आपको अलग से इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई और सिर्फ ये बोल दिया गया कि आपको 21 जनवरी 2022 शाम के साढ़े पाँच बजे तक का आपको समय दिया गया, अप्लाई आप लोग कर दें। और दोस्तों यहाँ पे देखिए लिखा है आवेदक का चयन मेरिट, शैक्षणिक योग्यता, उच्च अर्हता, उम्र के आधार पर किया जाएगा। तो डायरेक्टली आप लोगों की मेरिट लिस्ट बनेगी, आपकी क्वालिफिकेशन जो भी है, और अगर आपके पास हायर क्वालिफिकेशन है तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पे अप्लाई करेंगे। और उम्र के आधार पे जो भी आपके एज यहाँ पे क्राइटेरिया है और आपकी जो भी मेरिट लिस्ट बनेगी आपकी क्वालिफिकेशन के आधार पे फाइनली आप लोगों को ज्वाइनिंग दे दी जाएगी।
दोस्तों, ये जो Vacancy यहाँ पे जो रिलीज़ की गई 28 फरवरी 2022 इस डेट तक के लिए आप लोगों की सेवाएँ ली जा रही हैं। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन मध्य प्रदेश द्वारा इनको बढ़ाया या फिर घटाया जा सकता है और निर्धारित अवधि के बाद स्वतः ये जो है सर्विसेज जो आपकी सेवाएं हैं समाप्त यहाँ पे मानी जाएंगी। तो अभी जो ज्वाइनिंग है 28 फरवरी 2022 इस डेट तक के लिए आप लोगों को ज्वाइनिंग मिलेगी। इन सेवाओं का कोई भी नियमितीकरण या फिर संविदा सेवा के लिए किसी भी दशा का जो है दावा यहाँ पे नहीं किया जा रहा और इमरजेंसी सर्विसेज के तौर पे आप सभी लोगों को यहाँ पे ज्वाइनिंग दी जाएगी। अस्थायी टेम्परेरी बेसिस पे आपको ज्वाइनिंग मिलेगी। सबसे ऊपर की तरफ भी आप लोगों को यहाँ पे बोल दिया गया कि ये जो Vacancy यहाँ पे जो रिलीज़ की गई कोविड नाइन्टीन महामारी के रोकथाम और संक्रमित मरीजों को उपचार करने के लिए ये Vacancy यहाँ पे रिलीज़ कर दी गई और राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन मध्य प्रदेश एनएचएम मध्य प्रदेश के अंतर्गत कोविड नाइन्टीन ये रिक्रूटमेंट अस्थायी टेम्परेरी बेसिस पे यहाँ पे जारी किया जा रहा है। और दोस्तों, सबसे नीचे की तरफ आपको एज लिमिट के बारे में भी जानकारी दे दी गई है। आपकी जो आयु है 21 वर्ष से 60 वर्ष के बीच आपके यहाँ पे रहना चाहिए। तो 21 से 60 ईयर्स वाले जितने भी कैंडिडेट्स हैं ये एज तक के सभी कैंडिडेट्स आप लोग अप्लाई आप लोग यहाँ पे कर सकते हैं। तो दोस्तों, पूरी जानकारी मैंने यहाँ पे कवर की और आप सभी लोग Cmho ऑफिस जिला सीहोर में जाके ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन वहाँ पे प्राप्त कर सकते हैं। ये जो जानकारी है न्यूज़पेपर के माध्यम से आप लोगों को प्रोवाइड कराई गई और सबसे पहले और सबसे तेज़ ये जो इन्फॉर्मेशन है एकमात्र हमारे यूट्यूब चैनल द्वारा आपको मिल रही है। अगर कुछ ना कुछ जानकारी आपको यहाँ पे इस वीडियो से मिली है तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें, लाइक ज़रूर करना और आगे और भी Vacancy आने वाली है चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के राइट बटन को आप पे क्लिक करें। मध्य प्रदेश स्वास्थ्य विभाग की हर Vacancy की जानकारी आगे भी पाते रहें। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.